नमस्कार दोस्तों, सोलर एनर्जी फॉरएवर में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 500 वोट के सोलर सिस्टम के बारे में, या स्पेशली हम Luminous कंपनी के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे Luminous कंपनी के ही Inverter लेंगे और इन्हीं के सोलर चार्ज कंट्रोलर और इन्हीं की बैटरी की प्राइस के बारे में बात करेंगे। आगे आने वाली वीडियोज़ में हम ऐसे ही स्पेसिफिक एक कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में बात करेंगे। अगर आप भी किसी कंपनी के solar inverter battery panel के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, या उनके टोटल कितने किलोवाट के सिस्टम पर कितना खर्चा आ सकता है इसके बारे में पूरी जानकारी आपको वीडियो के माध्यम से दे दी जाएगी। तो आप कमेंट करके किसी भी कंपनी के बारे में पूछ सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Luminous कंपनी के अगर आप 500 वोट का सोलर सिस्टम तैयार करते हैं तो आपको कौन सा solar inverter खरीदना पड़ेगा, कितने पैनल लगाने पड़ेंगे और कितनी बैटरियां लगेंगी। और अगर आप नॉर्मल Inverter को solar inverter बनाना चाहते हैं तो आपको कौन कौन से प्रोडक्ट खरीदने पड़ेंगे। तो ये सभी जानकारी आपको इसमें तो ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। प्रोडक्ट यहाँ पे जो भी दिखाए जाएंगे वो आप लोकल मार्केट से या ऑनलाइन खरीद सकते हैं। वैसे हम यहाँ पर किसी का लिंक नहीं देंगे, नहीं तो आप सोचेंगे कि हम किसी का प्रमोशन कर रहे हैं। इसीलिए आप इन्हें जितनी कोशिश हो उसके लोकल मार्केट से खरीदने की कोशिश करें। यहाँ पे जो प्राइस बताया जाएगा उससे आपको शायद उससे कम प्राइस में ये लोकल मार्केट में मिल जाएंगे। Inverter की बात करें तो आपको इनका साढ़े सात सौ VA का solar inverter खरीदना पड़ेगा, जिसके ऊपर आप लगभग 500 वोट तक का लोड चला सकते हैं और इसके ऊपर आप साढ़े चार सौ वोट तक के पैनल लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हम अगर टोटल कॉस्ट की बात करें तो यह Inverter आपको मिलेगा लगभग चार से पाँच हज़ार रुपये में। तो इसके लिए अगर आप 500 वोट के solar panel खरीदते हैं तो वो आपको पड़ेंगे बारह से तेरह हज़ार रुपये में। बैटरी आप अपनी इच्छा अनुसार ले सकते हैं, जितनी बड़ी बैटरी आपको लगानी है उतनी बड़ी लगा सकते हैं। वैसे इसकी रेंज 80 एच से 200 एच की है, तो आपको जितना Battery Backup चाहिए उसी अनुसार आप बैटरी यहाँ पे लगा सकते हैं। तो यहाँ पे दस हज़ार से लेकर आपको पंद्रह हज़ार रुपये में इनकी बैटरी मिल जाती है, और अगर ज़्यादा बड़ी बैटरी लेते हैं तो आपको और पैसे देने पड़ सकते हैं। तो यहाँ पे हम अगर बीच का प्राइस भी माने तो बारह हज़ार रुपये की हम बैटरी मान लेते हैं, और अगर आपको ज़्यादा बैटरी लगानी पड़ेगी या बड़ी बैटरी लगानी पड़ेगी तो आप बड़ी भी ले सकते हैं। तो जो टोटल कॉस्ट होगी आप देख सकते हैं कि आपकी कितनी होगी। यहाँ पे हम मैक्सिमम पाँच हज़ार रुपये का Inverter मान लेते हैं, मैक्सिमम तेरह हज़ार रुपये के पैनल मान लेते हैं और बारह हज़ार रुपये की बैटरी मान लेते हैं। तो ऑलमोस्ट तीस हज़ार रुपये के अंदर आपका पाँच सौ वोट का off grid solar system तैयार हो जाता है। ये यहाँ पे मैंने मैक्सिमम इसीलिए बोला है ताकि आप ऑनलाइन भी इन्हें खरीदें तो आपको इतनी प्राइस में ये मिल जाए, और अगर आप लोकल मार्केट से खरीदेंगे तो आपको ये ज़्यादा सस्ते मिलेंगे। तो तीस हज़ार रुपये में पाँच सौ वोट का सिस्टम आप तैयार कर सकते हैं इनके इन तीनों प्रोडक्ट से। और अगर बात करें हम अगर नॉर्मल Inverter लेकर फिर हम सोलर सिस्टम बनाएंगे तो आपको कितने रुपए में पड़ेगा। यहाँ पे बात आती है सोलर चार्ज कंट्रोलर की, वो आपको PWM टेक्नोलॉजी का देखने को मिलेगा। वहीं जो Inverter था पहले ही जो मैंने बताया वो भी PWM टेक्नोलॉजी का ही है। इनके MPPT solar charge controller नहीं आते हैं। इसका कारण ये हो सकता है कि इनका जो NXT जो सीरीज है उसमें सभी MPPT solar charge controller वाले ही Inverter हैं, इसीलिए शायद इन्होंने अलग से MPPT solar charge controller नहीं बनाया होगा। और अगर मार्केट में इनका MPPT solar charge controller मिलता है तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताएं।
तो यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले इनके Inverter की, कि आपको कौन सा Inverter लेना पड़ेगा। आप Inverter कोई भी ले सकते हैं सिंगल बैटरी का अपनी ज़रूरत के अनुसार, लेकिन मैं यहाँ पे बता देता हूँ आप इनका इको नौ सौ वी का एक Inverter आता है जो कि चार से साढ़े चार हज़ार रुपये में आपको मिल जाता है। वो इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि उसकी कैपेसिटी है वो आपके solar inverter से ज़्यादा है। वो साढ़े सात सौ वी का था, ये नौ सौ वी का है, तो यहाँ पे जो कैपेसिटी है वो ज़्यादा है। और इसके ऊपर आप लगा सकते हैं P W M solar charge controller इसी कंपनी का, जो कि है पंद्रह सौ रुपये का। तो जो आपका ये Solar Charge Controller लगाकर सिस्टम तैयार होगा तो ये आपको छः हज़ार रुपये में ही मिल जाता है। पैंतालीस सौ रुपये का आपका Inverter मान लीजिए और पंद्रह सौ रुपये का Solar Charge Controller, और इसकी मदद से आप इसके ऊपर 400 वोल्ट तक के पैनल लगा सकते हैं। क्योंकि ये सिंगल बैटरी का इसलिए आप 400 के लगा सकते हैं। अगर आपका डबल बैटरी का होता तो आप 800 वोल्ट तक के पैनल लगा पाते। तो यहाँ पे छः हज़ार रुपये आप इसके मान सकते हैं। बाकी जो solar panel के और बैटरी की प्राइस होगी वो सेम रहेगी। तो ये आपको पड़ेगा लगभग इकतीस हज़ार रुपये में। हालांकि हज़ार रुपये यहाँ पे ज़्यादा हो गए हैं। यहाँ पे जो Inverter की कैपेसिटी है वो भी ज़्यादा हो गई है, यानी कि आप उसके ऊपर एक टाइम पे लोड भी ज़्यादा चला सकते हैं। तो अगर आपको ज़्यादा लोड चलाना है तो आप ये सिस्टम तैयार कर सकते हैं। और अगर आपको ज़्यादा लोड चलाने की आवश्यकता नहीं, आपका काम साढ़े सात सौ वी के Inverter से चल सकता है, तो बिल्कुल आप वही खरीदें। उसमें आपको वायरिंग वगैरह की इतनी झंझट नहीं होगी। आप Inverter के ऊपर डायरेक्ट बैटरी और solar panel के कनेक्शन बड़ी ही आसानी से खुद से कर पाएंगे। अगर आप MPPT solar charge controller लगाना चाहते हैं, जैसा कि आपको पता ही होगा MPPT की जो क्वालिटी होती है या एफिशिएंसी जो कहें PWM के मुकाबले ज़्यादा होती है। इसीलिए अगर आप थोड़े से पैसे ज़्यादा लगाकर सिस्टम तैयार करना चाहते हैं तो आप आशा पावर कंपनी का सूर्य सीरीज का 40 एम्पियर का MPPT solar charge controller खरीद सकते हैं, जिसकी मदद से आप 500 वोल्ट तक के solar panel लगा पाएंगे। जैसा कि आपको पता ही है, जो MPPT solar charge controller होता है वो PWM के मुकाबले 30% एक्स्ट्रा पावर solar panel से एक्सट्रैक्ट करता है। तो यहाँ पे जो 500 वोल्ट के पैनल लगाएंगे वो 30% ज़्यादा पावर आपकी जनरेट करेंगे। तो ये जो Solar Charge Controller है इसकी कीमत है लगभग सात हज़ार रुपये। तो यहाँ पे आपको एक Solar Charge Controller ही बदलना है, पंद्रह सौ रुपये की बजाय आपको सात हज़ार रुपये लगाने पड़ेंगे, जिससे कि आपके solar panel की जो पावर है वो बढ़ जाती है। तो यहाँ पे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका लगभग छः हज़ार रुपये एक्स्ट्रा जो प्राइस है वो बढ़ जाता है और solar panel भी चार सौ की जगह पाँच सौ वोल्ट के हो जाते हैं। तो इसकी प्राइस आपको पड़ेगी लगभग चालीस हज़ार रुपये करीब। तो आपके सामने तीन ऑप्शन है। तीस हज़ार का सिस्टम भी खरीद सकते हैं जिसमें आपको सिर्फ तीन ही चीज़ खरीदनी है, solar inverter, panel और बैटरी। और आप इकतीस हज़ार का सिस्टम भी खरीद सकते हैं जिसके ऊपर आप लोड ज़्यादा चला सकते हैं। उसमें आपको normal inverter, solar charge controller, solar panel और बैटरी खरीदनी पड़ेगी। और तीसरा आपके सामने है MPPT solar charge controller के साथ में। अगर आपका बजट अच्छा है तभी आप MPPT solar charge controller खरीदें, अदरवाइज आपके सामने दो ऑप्शन और भी हैं।
तो उम्मीद है आपको पता चल गया होगा कि 500 वोट के सोलर सिस्टम के लिए क्या क्या चाहिए और कितना इसके ऊपर खर्चा आ सकता है। हालांकि अगर आप दूसरी किसी कंपनी में प्रोडक्ट खरीदते हैं तो उसमें आपको शायद और सस्ते भी ये मिल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने सिर्फ Luminous के बताए हैं। अगर आप किसी और कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।